देश में कोरोना से हर तरफ त्राहिमाम त्राहिमाम मचा हुआ है तस्वीरे देख कर आखे बराती है डर और जादा बढ़ जाता है किसे ने अपने पिता को खोया, किसे ने बेटे को, किसे ने मा को, तो किसे ने बेटी को हर कोई तबाही जैसा मनसर देख रहा है और हर तरफ तबाही जैसा मनसर है सरकार को कोज कर अब लोगों ने खुद कमान समाल ली है लोगों ने एक दूसरे को जागरू करना चुरू कर दिया है सोशल मीडिया के जरीये लोग अलग अलग तरह के पोस्ट डाल रहे हैं और लोगों में अपील भी कर रहे हैं साती आक्सीजन को लेकर भी अपडेट दे रहे हैं क्योंकि देश में आक्सीजन की कमी अचानक से हो गई थी ऐसा लग रहा है मानो सारी जिम्मदारी डॉक्टर्स पर आ गई है 2020 से 2021 तक डॉक्टर्स ने अपनी जान को जोखी में डाल कर इस बीमारी से लड़ा है और अभी भी लड़ रहे हैं लेकिन इस बार हालाद बहुत ज़्यादा देन्ये हैं इसलिए माहराज के डॉक्टर अपने आसुद नहीं रोक पाई देखिए जब धर्ते के भागवान रोते हैं तो कैसा महसूस होता है गुड मॉर्निंग मेरे परिवार वालो और मेरे फ्रेंस बहुत सारे डॉक्टर्स के तरह मैं भी बहुत परेशान हूँ इसलिए मुझे लगा कि शायद मैं आपको अगर कुछ-कुछ चीज़े बताना चाहती हूँ और मैं शायद अगर यह बताऊंगी और अगर आप लोग सेफ रहोगे तो I might be at more peace जैसे आपको सब को पता है कि Bombay की हालत तो बहुत खराब है और धीरे-धीरे बहुत सारे शहरों की और बहुत सारे states even towns की हालत खराब होते जा रही है Bombay की हालत तो इतनी खराब है कि हमारे hospitals में ICU beds waiting पे है patients के लिए beds नहीं है it's a very very helpless यहने मुझे इतना helpless और लाचार कभी फील नहीं हुआ है we have to literally manage patients at home with oxygen and this is not something we are enjoying so I really really want all of you to follow a few things that I really am requesting you to follow first आप लोग प्लीज सेफ रहो अगर आपको लग रहा है कि आपको एक साल से करोना नहीं हुआ है इसलिए आप कोई super hero हो या आपकी immunity बहुत अच्छी है और आपको ऐसे कुछ नहीं होगा तो आप गलत फैमी में हो हम यंग लोगों को देख रहे हैं I mean we have a 35-year-old who's on the ventilator and we are not able to help people now so we do not want we really don't want any of you to be in that situation so sorry I think this emotional breakdown है हम डॉक्तर में अब सबको कोई ने कोई समय हो राए because we've not been so helpless okay so most importantly please take care of yourself right now COVID is everywhere around you okay तो अगर आप घर से बाहर निकलो maybe you're meeting your friends maybe you're meeting your family it does not matter you have to be masked okay just because आपको अभी एक साल से कुरोना नहीं हुआ है या आपको पिछते साल कुरोना होकर जा चुका है इसका मतलब यह नहीं है कि आपको वापस कुरोना नहीं हो सकता you can still get COVID तो please keep yourself very well masked at all times अगर आप घर से बाहर निकल रहे हो तो घर के बाहर निकलो mask होना चाहिए mask सिफ इधर रही mask पूरा नाक से पूरा यहां तक होना चाहिए दूसरी बात अगर आपको कुछ होता है अगर आपको बुखा रहता है या कुछ होता है पानिक मत होई है do not get unneeded investigations done get in touch with me obviously immediately and most importantly आपके जो friends है या कोई भी है उनको बोलो पानिक में होकर admit न होए hospital में फिलाल जो situation है वो ऐसी है कि बहुत सारे hospitals में stable patients admit हो रहे है और बहुत सारे लोग जिनको actually oxygen की जरूवत है उनके लिए हमारे पास bed नहीं है in fact हम लोग घर में लोगों को oxygen देके manage करने की कोशिश कर रहे और ये हमने पहले कभी नहीं किया है कि हम इतने सारे लोगों के लिए beds दून रहे इतने सारे लोगों को घर में manage करने की कोशिश कर रहे so please leave beds for people who actually need it who have pneumonia who need oxygen and who will need to be under very close medical care third thing if you have not taken the vaccine अगर आपने vaccine नहीं ली है किसी भी कारण से हो सकता है आप travel कर रहे हो हो सकता है आपको vaccine की hichak हो हो सकता है आपने कुछ whatsapp पे forward पढ़ा हो कि vaccine के वज़े से कुछ side effects हो रहे है या कुछ हो रहे है it's untrue please take your vaccine ये हमको definite दिख रहा है कि जो लोगों के दो vaccine के shots होकर दो हफते हो चुके है उनमें definitely हमको infection serious infections कम दिख रहे है और hospitalization ना के बराबर है so the vaccine is definitely helping okay so take care of yourself do not take COVID-19 likely please pray for the people in the hospital and please pray for the families and the caretakers of all these people in the hospital उनको आपके प्रार्थना की बहुत जरुवत है और सबसे जरुवत है कि आप अपना ध्यान रखे okay and बस घर पे रहो आप कुछ हफतों तक सिफ घर पे रहो जब तक हम ये situation ऐसे handle कर सके कि हम at least कुछ हो जाए तो हम हॉस्पिटल में पेशेंट्स को ले सके फिलाल हालत ऐसी है कि डॉक्टर्स और डॉक्टर्स के रलेटिवस को भी नहीं मिल रहा है तो आप सोचिए कि इस अन अप्सुलूटली हेल्पलेस सिचुएशन अगर हम सब इतना ध्यान रखेंगे we will definitely come through this second wave very well and then we will have to work on not allowing a third wave so third wave का हम बाद में सोचेंगे वो तो नहीं आना चाहिए पर जो ये second wave है इससे हमको कोई भी हालत में एकदम safely निकलना है तो देखा आपने महाराज की जॉक्टर है और इस तरह के अरीको डॉक्टर है जो लगातार आपसे अपील कर रहे है इसलिए साबधानी सबसे ज़्यादा जरूरी है क्योंकि डॉक्टर अपनी जान को जोखिम में डाल कर आम जनता को बचाने की कोशिश कर रही है लेकिन सारी जिम्मिदारी सिफ डॉक्टर की नहीं है आप भी देश के नागरिक है आप भी जिम्मिदार बनिये